आज सबसे important topic पे कि देखेगा बाजार में आगे किन particular event पे आपको अभी भी focus रखना है मैं फिर से बोलाओ अभी भी आपको इन दो events पे बिलकुल particular focus रखना है और इसी के according ही देखेगा market आगे behave करेगा ये दोनों important update बहुत important है चुकि इससे पूरी तरीके से जो बहुत बड़ी economy है चाइना एक से impact होगी और second जो update है उससे पूरी US market में impact देखने को मिलेगा तो that's why आपको पता है कि volatility market में continue रहेगी यानि कि आप आपको एक one way trend नहीं देखने को मिलेगा इसके लिए आपको ready रहना है one way trend जो है आपको जो अभी लगातार देखने को मिलना था वो अब थोड़ा सा देखीगा breakdown होता हो देखने को मिलेगा और आपको केवल volatility increase होते हो देखने को मिलेगी तो इस particular volatile market में कैसे market react करेगा वो depend करेगा ये दोनों update कैसे कैसे execute होती है तो आज आप लोगों ने देखी दोस्तों अगर शुरुआत में लेखेंगे तो morning में जैसा expectation की गई थी कि morning में एक बढ़ी हाँ आपको देखेगा downfall देखने को मिला continue back to back चुकि देखेगा आपको पता है कि global level पे भी pressure कर आपको देखने को मिला था और सुबह morning में scenario तो change हुआ था बट nifty nifty bank में आपको pressure देखने को मिला था बट scenario बदला कब scenario बदला जब European market खुलने का वक्त हुआ यानि कि जब European market में जब opening होने का time हुआ तब आपको scenario change हुता हुआ देखने को मिला और आप देखेंगे चाए आप nifty की बात करें और nifty bank में आपको V shape recovery देखने को मिली जैसा कि आप देख सकते हैं exactly V shape recovery देखने को मिली तो it is expected की देखेगा जब लगातार लगातार market गिरता है तो आपको कहीं ना कहीं short covering देखने को मिलेगी बट आने वाले session में आपको दो बड़े update जो की आपको एक तो देखने Asian market में reaction देखने को मिलता है तो पहला update मैं आपके साथ discuss करना चाहूंगा कि देखेगा जो चाइना में देखेगा जो इतनी बड़ी बिक्वाली देखने को मिली थी वो बिक्वाली इसलिए भी important है जो कि इससे पूरी तरीके से चाइना की जो 2% की GDP यानिकि 2% की GDP है वो सीध सीधा impact होगी अगर यहाँ पे कोई भी hidden fact है जो बताया नहीं जा रहा है तो उससे सीधा सीधा चाइना की 2% GDP impact होगी आप समझ सकते हैं यह किसी भी country के लिए बहुत बड़ा एक trouble होगा तो आप देख सकते हैं कि domestic and global market face big crackdown है यानि कि आप देखा होगा कि back to back आपको crackdown देख हैं वो चाइना की second largest real estate group है और अब इनको थोड़ा सा trouble face करना पड़ा है और इनको अगर कोई trouble होता है तो यानि कि चाइना की GDP पे भी बहुत बड़ा trouble देखने को मिल सकता है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर पूरी तरीके से कि जो European market है वो भी आपको crackdown होते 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 हो देखने हो मिले थे, Wheel reloads होते हैं अब यह big trouble में क्या है इनने बहुत बड़ी funding ले रखी है और अगर यह इसको चुका नहीं पाते हैं तो interest back-to-back बढ़ता चला जा रहा है और इसमें default की crisis बढ़ते जा रहा है अगर default हो जाता है तो इससे बहुत बड़ा trouble में आ जाएगा China का GDP तो आप देख सकते हैं details about the reality developer Evergrande he said that the company was facing default issue यहाँ पे देखेगा आप default issue face कर रहे हैं और default issue बहुत बड़ी चीज होती है चुकि ऐसा तो बिलकुल भी possible नहीं है पूरी तरीके से अपने चीजों को better कर लेंगे यहाँ पे कहीं ना कहीं चीजें बनी रहेंगी और इसके statement आपको देखते हुए देखने को मिलेंगे तो यहाँ पे देखेंगे Evergrande has been scambling to raise funds to pay its money many lenders यानि कि देखेगा यहाँ पे इनको trouble क्या औरा fund raise करने में इनको एक बहुत बड़े fund की जरूरत है ताकि जो अपने lenders है उनके interest को pay कर सकें और उनके principal की installment को pay कर सकें तो देखेगा यहाँ पे with regulators warning that it's 305 billion dollar of the liabilities कितने dollar की liabilities है 305 billion dollar यह छोटी liability नहीं होती है बहुत बड़ी liability होती है इसके लिए बहुत बड़े fund की भी जरूरत होगी which is 2% of China GDP यानि कि देख सकते हैं आप पूरी तरीके से चाइना की GDP का 2% आपको देखने हो मिलेगा could spark broader is to the country's financial system तो देखेगा यहाँ पर अगर यहाँ पर यह stabilize नहीं हुआ यह मामला यह पूरी तरीके से जो पर्टिकुलर अपडेट है यह गर stabilize नहीं हुआ तो it will create panic in the China ecosystem economic system में वहाँ पे आगाई एक trouble create कर सकता है तो अभी तक यह कोई भी clarification नहीं है इसा नहीं हो रहा यहाँ पे चीज़ें better हो गई है ऐसा कुछ भी नहीं है तो इसलिए यह particular update आपको बहुत दिमाग रखना है time to time basis पे चुकि यहाँ पे अगर कुछ भी दिक्कत होती है तो पूरा Asian market इससे react करेगा second update तो आपको बता है कि आज से शुरू हो चुकी है अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरी तरीके से देखेंगे अपने जैसे आपको बता है कि चाइना के जो बाजार थे यूरोप के जो बाजार थे वो आज open हुए higher open हुए और वहीं से देखेगा जब तक इंडियन market गिर रहा तो वहीं पर consolidation के बाद आपको recovery देखने को मिली है लेकिन अभी दो एक event है एक event तो मैंना कोटा दिया चाहिना वाला second event है fed meeting तो fed meeting में भी देखेगा बहुत सारी चीजे हैं बहुत सारी चीजें अभी discuss होनी हैं बहुत सारे reaction आने हैं और reaction के बाद statement के साथ indication और signal भी आने हैं तो वो चीज बहुत important है but on the basis of this कि अगर आप देखेंगे European marketing ने react करा है जिसको Indian trends ने और देखेगा US trend ने follow करा है अब क्या चीजे हैं तो the rebound for the European stocks comes after market got off to a poor start to the week क्यानी कि आपको पता है कि बहुत बड़ी गिरावट थी जिसके basis पे आपको चीजे देखने है वो आज start हो चुकी है और आपको पता है दो दिन में उसका outcome आएगा तो within two days market फिर से react करेगी volatile रहेगी up and down रहेगी अगर आप बात करेंगे यहाँ पर तो सबसे important क्या है कि देखेगा अभी जो US 10 year bond yield है वो भी अभी आपको अप देखने को मिलना है तो situation देखेगा जब इत्ती बड़ी गिरावट होती है तो देखेगा market में recovery आती है short covering but जो भी particular update है इन पे भी हमें focus रहना है आगे चल के चुकि यह event बहुत important है और इन event का clarification ज्यादा दिनों में नहीं आना है within two days में देखने हो मिलेगा और चाइना का भी क्या reaction है वो भी आपको day to day basis पे देखने हो मिलता रहेगा तो इसलिए you have to be alert in the market ऐसी जगे पे investment करिए जहाँ पर आपके return के chances बहुत ज़ादा हो stocks बहुत ही undervalued हो thank you so much झाल